नमस्कार, मैं हूं सौरभ द्विवेदी, यह है The Lallantop dot com का न्यूज रूम और आज बात हो रही है कांग्रेस के कद्दावर नेता, कांग्रेस के गांधी परिवार के बाद सबसे ताकतवर नेता बताए जाने वाले Ahmed Patel की, क्योंकि उन पर राज्यसभा का चुनाव हारने का खतरा मंडरा रहा है। लेकिन कहानी की शुरुआत यहां से नहीं होती है। कहानी की शुरुआत 1977 से होती है, लेकिन कहानी के कहने का एक तरीका होता है। तरीका जो हमने फिल्मों से सीखा, तरीका जो हमने प्रेमचंद की कहानियों से सीखा। तरीका ये कि पहले सस्पेंस बुना जाए, पहले ये बताया जाए कि जिस किरदार की कहानी हम सुनाने जा रहे हैं वो कितना तीरंदाज है। इसे यूं समझिए कि यूपीए का राज था, ठीक है साहब, और विपक्ष में थी भारतीय जनता पार्टी, जो अभी तक ये बात अपने गले नहीं उतार पाई थी कि वो चुनाव हार गई है। अटल बिहारी वाजपेयी नेपथ्य में चले गए थे, पार्टी की कमान थी आडवाणी के हाथ में। ऐसे में अरुण जेटली को पता चला कि Sonia Gandhi के दामाद रॉबर्ट वाड्रा ने गलत तरीकों से हरियाणा में एक बड़ा लैंड पूल यानी कि काफी जमीन अपने नाम कर ली है, ऐसा अरुण जेटली को पता चला। संसद में अलग-अलग पार्टियों के लिए दफ्तर बने हुए हैं जहां पर वो रणनीतिक विचार विमर्श करते हैं। अरुण जेटली अपनी पार्टी के वरिष्ठ नेताओं, जिनके नाम हैं लालकृष्ण आडवाणी, सुषमा स्वराज, वेंकैया नायडू और यशवंत सिन्हा, इनसे बात करने के लिए पहुंचे और उन्होंने रॉबर्ट वाड्रा वाली बात बताई। भारतीय जनता पार्टी के उस दौर के नेताओं का, चाहे वो अटल रहे हों या आडवाणी, ये मानना रहा है कि सियासत में अपने विरोधियों पर तो हमले करने चाहिए, लेकिन उनके परिवार को बख्श देना चाहिए। उस बीजेपी की रणनीतिक बैठक में भी ज्यादातर लोगों ने यही कहा। अभी अरुण जेटली के लिए सरप्राइज आना बाकी था। वही अरुण जेटली जिन पर यह इल्जाम लगता है कि वो बीजेपी के सबसे बड़े मास्टरमाइंड में से एक हैं, वही अरुण जेटली जिनके लिए इल्जाम लगता है कि अपने दोस्त Narendra Modi की तरह वो दुश्मनी और दोस्ती भूलते नहीं हैं। अरुण जेटली मीटिंग करके बाहर निकले और रास्ते में उनको मिल गए अहमद भाई। वही अहमद भाई जो रोजाना संसद सत्र चलने के दौरान 5 बजे पार्लियामेंट की कैंटीन में नमूदार होते थे। उनके इर्द गिर्द पत्रकारों, नेताओं और दूसरे लाभार्थियों या इसके इच्छुकों की भीड़ लग जाती थी और ब्रेड टोस्ट और चाय के ऊपर बातचीत होती थी।
अरुण जेटली को जैसे ही Ahmed Patel ने देखा, वो किनारे ले गए और उन्होंने कहा कि आपको रॉबर्ट वाड्रा वाला मामला नहीं उठाना चाहिए, आपको पार्टी के वरिष्ठों की बात माननी चाहिए। अरुण जेटली का चौंकना स्वाभाविक था। पार्टी के वरिष्ठों के बीच जो चीज डिस्कस हुई वो इतने जल्दी Ahmed Patel को कैसे पता चल गई। हालांकि इस तस्वीर का एक दूसरा पहलू भी है। वो पहलू ये है कि भाजपा के नेताओं को भी कई बार ये पता होता था कि सीडब्ल्यूसी में क्या डिस्कस हुआ है। सियासत में ये बेहद जरूरी है कि अपना घर दुरुस्त रखा जाए, उतना ही जरूरी ये भी है कि अपना घर दुरुस्त रखने की कवायद में ये जाना जाए कि विरोधी के घर में क्या हो रहा है। मैंने ये आपको वाकया इसलिए सुनाया ताकि आपको Ahmed Patel की Sonia Gandhi और कांग्रेस के प्रति जो उपादेयता है, जो उनका महत्व है, उसका पता चले। और जैसा कि मैंने शुरू में जिक्र किया था, मामले की शुरुआत होती है 1977 से। <clears throat> 1977 के चुनाव के बारे में हम आपको लगातार बताते रहे हैं। मार्च में जनादेश आया, कांग्रेस पहली बार केंद्र की सत्ता से विहीन हुई। खुद इंदिरा गांधी रायबरेली से राजनारायण से चुनाव हार गईं। लेकिन एक कांग्रेसी सांसद था जिसने ऐसे वक्त में भी इंदिरा में अपनी आस्था नहीं खोई, और वो नेता था, क्रिकेटर से नेता बना Ahmed Patel, जो भड़ौच से लोकसभा का चुनाव जीत के दिल्ली पहुंचा था। उसका एक दोस्त था सनत मेहता, जिसका अच्छा रसूख था उस वक्त भी इंदिरा गांधी के दफ्तर में। पहुंच गए अहमद भाई और उन्होंने इंदिरा जी से, इंदिरा अम्मा से, मैडम प्राइम मिनिस्टर से, जो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर नहीं रही थी, ये कहा कि चुनाव हार गए तो क्या हुआ, आम कांग्रेस जनों की अभी भी आपके नेतृत्व में निष्ठा है। यह बयान बड़ा था क्योंकि तब तक चाहे वाई बी चौहान हो या देवकांत बरुआ हो या फिर स्वर्ण सिंह हो, ये सब लोग इंदिरा के नेतृत्व पर सवालिया निशान उठाने लगे थे। दरअसल कांग्रेस में एक और विभाजन की पृष्ठभूमि तैयार हो रही थी। ऐसे में Ahmed Patel, जो भड़ौच से लोकसभा के सांसद बने थे, मैडम को अपने एरिया में ले जाते हैं, उनकी पब्लिक रैली होती है, सफल होती है, और यहां से वो संजय गांधी और इंदिरा गांधी के पॉलिटिकल सर्कल में एंट्री पाते हैं। 1980 में तो कांग्रेस मजबूत हो ही गई थी, इंदिरा की वापसी हुई थी। Ahmed Patel फिर से लोकसभा पहुंचते हैं भड़ौच की सीट से। राजनीतिक सरगर्मियों का ब्यौरा रखने वाले, खासतौर पर जबानी ब्यौरा रखने वाले कहते हैं कि Ahmed Patel की वफादारी का इंदिरा इनाम देना चाहती थी, संजय इनाम देना चाहते थे, लेकिन अहमद ने इनकार कर दिया। शायद उनके जहन में कुछ और चल रहा था। उन्होंने कहा कि मैडम मैं ऑर्गेनाइजेशन का काम करना चाहता हूं। तब Ahmed Patel को भी पता नहीं रहा होगा कि कैबिनेट के गठन के कुछ ही महीनों के बाद संजय गांधी के पार्टी का महासचिव बनने के एक महीने के बाद ही उनका निधन हो जाएगा सफदरजंग हवाई अड्डे पर एक प्लेन क्रैश में।
और उसके बाद से इंदिरा की प्राथमिकताएं बदल जाएंगी, क्योंकि क्योंकि इंदिरा तक पहुंचने के जो एक्सेस पॉइंट हैं वो बदल जाएंगे। राजीव गांधी की एंट्री होती है और कुछ समय के लिए Ahmed Patel नेपथ्य में चले जाते हैं, लेकिन उनकी वापसी होती है। उनकी वापसी होती है, वो दोबारा चुनाव जीतते हैं। कभी बहुत ज्यादा वो राजीव की गुड बुक में नहीं रहे, लेकिन राजीव की हिट लिस्ट में भी नहीं रहे। और 1985 का दौर बीतते ना बीतते तो वो राजीव के करीबी हो गए, करीबी हो गए। पहले उन्होंने यहां संसदीय सचिव बनाया और उसके बाद उनको गुजरात कांग्रेस का अध्यक्ष बनाकर भेज दिया। और यहां पर Ahmed Patel ने वो किया जिसकी वजह से कहा जाता है कि कांग्रेस हमेशा के लिए गुजरात के गर्त में चली गई। गर्त संस्कृत का शब्द गड्ढे के लिए। क्या किया इन्होंने? 80 से 85 तक गुजरात चलाया माधव सिंह सोलंकी ने। माधव सिंह सोलंकी ने एक फॉर्मूला ईजाद कर लिया था कांग्रेस के लिए, जो बड़ा बेजोड़ फॉर्मूला कहा जाता है। राजनीतिक विज्ञानियों ने बड़ी माथापच्ची की उस पर, उसको खाम फॉर्मूला कहा जाता है। एक समझ बना दी गई थी कि गुजरात जीतना है तो पटेलों को साथ लेना ही होगा। माधव सिंह सोलंकी ने उस समझ की धज्जियां उड़ा दी। जो खाम फॉर्मूला है वो फॉर्मूला भी इसी चीज पर आधारित था, क्षत्रिय, दलित, मुस्लिम, इन सबको एक करके, और उसी के दम पे 1985 में बड़े पैमाने पर जीत हासिल की। लेकिन जब अहमद भाई गुजरात के कांग्रेस के अध्यक्ष बन के चले गए, उसके बाद से राजीव गांधी का माधव सिंह सोलंकी के प्रति रवैया बदल गया और ऐसे में माधव सिंह सोलंकी को हटाकर अमर सिंह चौधरी को 1986 में कांग्रेस का, कांग्रेस की तरफ से गुजरात का मुख्यमंत्री बना दिया गया। और उसके बाद से वहां पर पार्टी लगातार कमजोर होती गई। इस कमजोरी का खामियाजा अहमद भाई को भी भुगतना पड़ा। 77 की कांग्रेस विरोधी लहर में वो चुनाव जीत गए थे, 80 जीते, 84 जीते, लेकिन 89 में वो चुनाव हारे। और किससे हारे? उन्हीं चंदू देशमुख से हारे जिनसे वो 80 और 84 का चुनाव जीते थे। और ये जीत का फासला अच्छा खासा था, वैसे ही हार का फासला भी अच्छा खासा रहा। लोगों को लगा कि अब अहमद भाई नेपथ्य में चले जाएंगे, इक्यानवे भी हारे मेरे ख्याल से। लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे में, जैसा मैंने आपको पिछली कड़ी में बताया, अहमद भाई को Sonia Gandhi के आशीर्वाद से कांग्रेस ने राज्यसभा के लिए नामित किया और वो राज्यसभा में पहुंच गए। और इसके बाद Ahmed Patel की राजनीतिक बाजीगरी का एक नया दौर शुरू हुआ, जहां पे वो पार्टी के ट्रबल शूटर बन गए। कैसे बने? पहले तो उन्हें पार्टी का कोषाध्यक्ष बनाया गया। आपको यह समझना होगा कि गुजरात के नेताओं को एक लंबे वक्त तक, गुजरात और महाराष्ट्र के, उसमें भी मुंबई के नेताओं को, चाहे वो कांग्रेस रही हो चाहे बीजेपी, उनको पार्टी का ट्रेजरर क्यों बनाया जाता रहा है? क्योंकि इन दो एरिया से बड़े-बड़े उद्योगपति आते हैं जिनसे बड़ी मात्रा में फंड मिलता है, और इसके लिए जरूरी था कि ऐसे लोगों को लाया जाए जो इन नेताओं को अच्छे से जानते हैं, उनकी बैकग्राउंड समेत। और Ahmed Patel को यह काम बखूबी आता था, लेकिन तभी Ahmed Patel को अपनी पहली राजनीतिक मुश्किल का सामना करना पड़ा। केरल का एक लड़का था Vincent George, V George. Typing और स्टेनोग्राफी का कंपटीशन जब हुआ केरल में तो अव्वल नंबर पर आया, और उसकी इसी काबिलियत ने उससे पहले तो कांग्रेस के आनुषांगिक संगठन में नौकरी दिलवाई और उसके बाद गांधी परिवार के दफ्तर में। और यही वी जॉर्ज Ahmed Patel की राह का रोड़ा बन गए, क्योंकि दोनों की दावेदारी Sonia Gandhi की करीबी पर थी। इस पर तय थी कि किसके कहे को मैडम सुनती हैं, और कुछ समय के लिए वी जॉर्ज सर्वशक्तिशाली हो गए थे। ऐसे में Ahmed Patel ने कोषाध्यक्ष के पद से इस्तीफा दे दिया, साल 2000 था। लेकिन कुछ लोगों को सरप्राइजिंग लग सकता है, ज्यादातर को नहीं लगता है। कुछ ही समय में मीडिया में वी जॉर्ज के करप्शन के इल्जामों वाली खबरें आने लगी। समझदार समझ गए होंगे कि Ahmed Patel किस तरीके से अपने राजनीतिक विरोधियों को ठिकाने लगाते हैं। जब ये खबरें सामने आने लगी तो गांधी परिवार ने वी जॉर्ज से किनारा कर लिया। Ahmed Patel की वापसी हुई, लेकिन इस बार वापसी कोषाध्यक्ष के रूप में नहीं हुई, पार्टी की सुप्रीमो Sonia Gandhi के राजनीतिक सचिव के रूप में हुई। कहने को भले ही राजनीतिक सचिव थे, लेकिन काम अभी भी वही था। तब से अब तक पार्टी के कोषाध्यक्ष हैं मोतीलाल वोरा, जो कभी मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे, कभी उत्तर प्रदेश के राज्यपाल रहे, लेकिन उन्होंने भी Ahmed Patel की तरह अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं को हमेशा चेक में रखा। कैसे काम करते थे? मान लीजिए मैं एक उद्योगपति हूं, मुझे कांग्रेस को चंदा देना है, किन्हीं वजहों से आप तय कर लीजिए, और मैं जाऊंगा मोतीलाल वोरा के पास क्योंकि वो पार्टी के कोषाध्यक्ष हैं। वहां से मुझे डायरेक्ट कर दिया जाएगा Ahmed Patel की तरफ। Ahmed Patel सब चीजें समझ लेंगे और जब तक वो उद्योगपति यानी कि मैं लौटकर मोतीलाल वोरा तक जाऊंगा तब तक चीजें तय हो चुकी होंगी, रूट तय हो चुके होंगे। यानी कि कोषाध्यक्ष मोतीलाल वोरा, लेकिन चीजें तय करते थे Ahmed Patel. लोगों को Ahmed Patel के साथ एक सहूलियत यह भी थी कि Ahmed Patel चूंकि Sonia Gandhi के राजनीतिक सचिव थे, कितने ताकतवर थे, यूं समझ लीजिए कि सोनिया का जो आवास है सर्वशक्तिमान कांग्रेस के लिए 10 जनपद, उसमें अहमद भाई के लिए एक कमरा तय था जो उसको दफ्तर की तरह इस्तेमाल करते थे। उनको कोई भी बात बताई जाए या उनकी तरफ से कोई भी वादा मिले तो ये माना जाता था कि वो Sonia Gandhi की तरफ से दिया गया भरोसा है। यूपीए के दो टर्म में किसी को गवर्नर बनना है, किसी को किसी कमेटी का मेंबर बनना है, किसी को राज्यसभा की सीट चाहिए, किसी को पार्टी की प्रदेश अध्यक्षी चाहिए, सबका एक ही पता होता था।
और वो पता होता था Ahmed Patel के आवास का पता, जिसका नंबर था तेईस मदर टेरेसा क्रिसेंट। पार्टी की सारी बड़ी चीजें यहीं से तय होती थीं। और Ahmed Patel की कहानी आगे कैसे बढ़ी? भड़ौच और गांधी परिवार का एक कनेक्शन है। वो कनेक्शन ये है कि इंदिरा गांधी के पति फिरोज गांधी की पैतृक जगह भड़ौच है। यहां से अहमद भाई की सियासत शुरू हुई। उस सियासत से गुजरात कांग्रेस को क्या नुकसान हुआ ये मैंने आपको बताया। लेकिन Sonia Gandhi से उनकी करीबी कैसे हुई? Sonia Gandhi से उनकी करीबी हुई क्योंकि जब राजीव की हत्या के बाद सोनिया ने यह तय किया कि वो संगठन में सक्रिय नहीं रहेंगी, तब भी वो गांधी परिवार के नाम पर चलने वाले तमाम एनजीओज और ट्रस्ट में सक्रिय रही। ऐसी ट्रस्ट थे जवाहर भवन और राजीव गांधी फाउंडेशन, जिसके Ahmed Patel भी मेंबर थे। यहां से Ahmed Patel ने वो विश्वास हासिल किया। Ahmed Patel की दूसरी बड़ी खासियत जो Sonia Gandhi और उनके खेमे को पसंद आई वो ये थी कि उनकी कोई प्रकट राजनीतिक महत्वाकांक्षा नहीं थी। उस समय के जो दूसरे दरबारी, उनको अगर आप देखें, एनडी तिवारी हो, अर्जुन सिंह हो या बाद में और नेता भी हो, उनकी कहीं ना कहीं सत्ता की मलाई पर नजर रहती थी, इसलिए उनको लगातार चेक किया जाता रहा। बाद में प्रणब मुखर्जी भी हों, लेकिन Ahmed Patel को पता था कि मेरा काम एक बैकरूम बॉय की तरह है, मेरा काम उस टीम प्रबंधन की तरह है जो कभी मंच पर नहीं जाता, कभी ट्रॉफियां नहीं लेता। इसलिए ऑफ द रिकॉर्ड बातचीत के लिए Ahmed Patel पत्रकारों और सबके बीच हमेशा उपलब्ध रहते थे, लेकिन आप उनको टीवी पर बहुत कम देखेंगे। Ahmed Patel को जानने वाले कहते हैं वो टीवी पर कम दिखते भी हैं और टीवी कम देखते भी हैं। कई मामलों में अभी भी परंपरागत हैं, पुरानी कार चलाते हैं, हमेशा कुर्ते पैजामे में नजर आते हैं, परिवार के साथ जब भी समय मिलता है बिताते हैं, रेडियो सुनते हैं, अखबारों पर निर्भर रहते हैं खबरों के लिए। और उनसे पूछे कि आपकी विचारधारा क्या है, आपका काम क्या है, तो उनका एक ही जवाब होता है, Sonia Gandhi के राजनीतिक हितों की रक्षा करना। ये Ahmed Patel की कहानी है। और ये आपको एक चीज ये भी समझनी पड़ेगी कि ये जो दिल्ली की बुनावट है राजनीतिक रूप से, उसमें हमेशा से Ahmed Patel जैसे लोग किसी भी पार्टी का राज रहा हो बहुत ताकतवर रहे हैं। कभी यशपाल कपूर का जिक्र किया जाता था, इंदिरा गांधी के सचिव रहे हैं, जिनकी वजह से 1971 का इंदिरा का नामांकन निर्वाचन खारिज हुआ था रायबरेली से। कभी आर के धवन रहे, कभी वी जॉर्ज रहे, कभी Ahmed Patel रहे। भाजपा के मामले में भी यही बात लागू होती है, कभी प्रमोद महाजन रहे, कभी कोई और रहे। चेहरे बदलते रहते हैं, लेकिन यहां पर सत्ता का जो चरित्र है वो लगभग ऐसा ही रहता है। कई लोग ये भी कह रहे हैं कि अब राहुल गांधी की कांग्रेस के उदय का समय आ गया है और राहुल और Ahmed Patel में नहीं पटती है। और ये वी जॉर्ज के समय में भी था। We George Rahul और प्रियंका के करीबी थे, अहमद भाई उतने नहीं थे, लेकिन तब सोनिया को समझ में आ गया था। अब सोनिया धीमे धीमे पार्टी पर अपनी पकड़ ढीली कर रही है, उनका स्वास्थ्य इस बात की इजाजत नहीं देता है और राहुल की कांग्रेस में Ahmed Patel की शायद उतनी उपादेयता न रहे, क्योंकि जो Ahmed Patel की ताकत है उसी को कांग्रेस के जो यंग टर्क हैं वो उनकी कमजोरी मानते हैं कि हर पार्टी में संबंध होना, हर पार्टी से संबंध रखना, मौके पर जरूरत पर उनकी मदद करना और उनसे मदद लेना। और अब ये संबंध काम नहीं आ रहे हैं। इसको यूं भी समझ लीजिए कि एनसीपी जिसके दो विधायक हैं गुजरात में, तो शरद पवार कुछ और ट्वीट कर रहे हैं, प्रफुल्ल पटेल जो जिनके साथ एनसीपी के साथ मिलकर कांग्रेस ने पिछला विधानसभा चुनाव लड़ा था वो कुछ और कह रहे हैं, अभी फैसला नहीं किया ये कह रहे हैं, लेकिन विधायक ये कह रहे हैं कि हम भाजपा के साथ जाएंगे। तो क्रॉस वोटिंग लगातार चल रही है। Ahmed Patel की राजनीति पर खतरा है, अगर वो ये चुनाव हारते हैं तो ये एक बड़ा झटका होगा, सिर्फ Ahmed Patel के लिए नहीं कांग्रेस के लिए भी। हमारे साथी हैं विशाल, उन्होंने बड़ा लंबा फर्रा भी तैयार किया है Ahmed Patel के पॉलिटिकल ग्राफ के बारे में। बताया गया है कि कभी वो, ये जो खबर आपको स्क्रीन पर नजर आ रही है कांग्रेस के चाणक्य कि छियानवे में वो पार्टी के कोषाध्यक्ष बने, सीताराम केसरी उस वक्त कांग्रेस के अध्यक्ष थे और ये सोनिया के नॉमिनी थे। We George से तकरार के बाद छोड़ा, वक्फ की संयुक्त समिति के सदस्य रहे और वो एहसान जाफरी के अलावा दूसरे ऐसे मुस्लिम थे जो गुजरात से लोकसभा चुनाव में आए कांग्रेस के टिकट पर। नंबर दो कहा जाता है उनको। कहते भी हैं कि मैं पॉलिटिक्स के लिए अनफिट हूं, सिर्फ Sonia Gandhi के एजेंडे पे काम कर रहा हूं। अमर सिंह चौधरी और माधव सिंह सोलंकी वाली कहानी मैं आपको पहले ही सुना चुका हूं। Ahmed Patel, कई किरदार ऐसे होते हैं जो मंच पर सामने नहीं आते हैं, लेकिन उनकी छाया, उनकी मौजूदगी हर वक्त महसूस की जा सकती है। यूपीए के 10 साल के शासनकाल में Ahmed Patel ऐसा ही नाम था, लेकिन जब सूर्य अपना अक्षांश बदलता है तो छायाओं का कद भी बदल जाता है और कई बार खत्म हो जाता है। क्या Ahmed Patel का कद खत्म होने का वक्त आ गया है? बताइए हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर, और यह भी बताइए कि कांग्रेस के सामने अब क्या चुनौतियां हैं, चुनौतियां हैं भी या कांग्रेस सरेंडर करने की कगार पर है। The Lallantop dot com, सियासत की खबरें, सियासत का विश्लेषण आपके अंदाज में अपनी मेहनत और अपने शोध और अपनी ग्राउंड रिपोर्टिंग के जरिए आप तक पहुंचाने के लिए वचनबद्ध। मेरा नाम सौरभ द्विवेदी। यदि फेसबुक पे ये वीडियो देख रहे हैं, जो कि देख ही रहे हैं, लाइव है, हमारे पेज को लाइक करिए, हमारे पेज के बारे में और दोस्तों को बताइए। यूट्यूब पर यह वीडियो देखने वाले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी टनटनाएं ताकि जैसे ही फ्रेश एपिसोड अपलोड हो आपको खबर हो जाए। Tata, bye bye.